जोखिम भत्ता देना पड़ेगा, देना पड़ेगा, देना पड़ेगा। हल्ला बोल, हल्ला बोल, हल्ला बोल, जोर से बोल, हल्ला बोल, हल्ला बोल, हल्ला बोल।
मैं आनंद सूरा, राजस्थान pharmacist कर्मचारी संघ एकीकृत स्टेट प्रेसिडेंट। राजस्थान के सभी सेवारत pharmacist ग्यारह वर्षों से विभिन्न मांगों को लेकर लगातार सरकार के समक्ष अपने ज्ञापन प्रस्तुत कर रहे हैं, अधिकारियों से मिल रहे हैं, ए सी एस मैडम से मिल रहे हैं, मुख्यमंत्री तक मिल रहे हैं, फिर भी आज तक हमारे कोई सुनवाई नहीं हुई है। हमारी प्रमुख मांगे हैं, हमें किसी भी प्रकार प्रकार का कोई भी अलाउंसेज नहीं मिलता है, न हमें वर्दी भत्ता मिलता है, न हमें मैस अलाउंस मिलता है, न हमें जोखिम भत्ता मिलता है, न हमें किसी प्रकार का स्पेशल अलाउंस मिलता है। अन्य सभी विभाग जैसे नर्सेज, रेडियोग्राफर, लैब टेक्नीशियन सभी को सभी प्रकार के अलाउंसेज मिल रहे हैं। pharmacist संवर्ग एक ऐसा है जो आज twenty four into seven duty करने के बाद में किसी प्रकार का अलाउंस दे नहीं है। कोरोना जैसी वैश्विक महामारी में इतना अच्छा काम करने के बावजूद हमारी सरकार अनदेखी कर रही है। दूसरी मांग हमारी वेतन विसंगति की है। वेतन विसंगति एक प्रमुख मुद्दा है, उसको लेकर भी सरकार के अधिकारियों के बार बार हमने वार्ता करी है। उन्होंने खेमराज कमेटी का हवाला देकर उसको टाल दिया जाता है, जबकि सभी विभाग हैं उन नर्स पहले हमारी जो वेतन विसंगति थी वो नर्सेज के समान थी हमारी वे, वेतनमान, परंतु दो हज़ार तेरह में जब भटनागर कमेटी बनी उसमें हमारी अनदेखी कर दी गई और उपेक्षा करी। आज हम उस वेतन विसंगति को लेकर यहाँ पर राज
आप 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 लोगों का protest क्या आज आज तक सीमित रहने वाला है?
इससे पहले भी हमने एक दिवसीय धरना करा था, सरकार से हमारी वार्ता हुई थी, सरकार ने आश्वासन दिया था। आज हमारा एक दिवसीय धरना है। अगर आज भी हमारी सरकार ने कोई सुनवाई नहीं करी तो पंद्रह तारीख को हम सामूहिक अवकाश पे रहेंगे। उसके बाद में भी सरकार ने नहीं सुनवाई करी तो विभाग के आला अधिकारियों की जिम्मेदारी होगी। मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना में किसी भी प्रकार की कोई कमी रहती है, मरीजों को किसी प्रकार की कोई परेशानी का सामना करना पड़ता है तो विभाग और राजस्थान सरकार के अधिकारियों की अनदेखी के कारण ये सब कुछ होगा। समय रहते हुए सरकार को हमारे कर्मचारियों की तरफ ध्यान देना चाहिए।
ठीक है, नहीं हो पाई इस वजह से।
निश्चित तौर पे राजस्थान का कर्मचारी, ये राजस्थान की सरकार ने चुनाव से पहले अपने जन घोषणा पत्र बनाया था और उस जन घोषणा पत्र में राजस्थान की सरकार ने कर्मचारियों के लिए विशेष कमेटी बनाकर वेतन विसंगति दूर करने की बात कही थी। दो हज़ार तेरह से वेतन विसंगति चली आ रही है और दो हज़ार तीस दस सत्रह के बाद में उससे ज़्यादा वेतन विसंगति होती। इस बात को लेके जन घोषणा पत्र में जो कर्मचारी है उनके वेतन विसंगतियां दूर करना और जो कमेटियां हैं उनका रिपोर्ट लागू करना तथा अन्य जो सुविधा कर्मचारी है उनको नियमित करना, ये सारी चीज़ें लेके और भर्तियां करना, इन सब को लेके congress ने अपने घोषणा पत्र में दिया था। पाँच साल होने को आए राजस्थान की सरकार को अभी तक ना तो किसी की वेतन विसंगति दूर की है, क्योंकि pharmacist है इनके समान कार्य समान वेतन होना चाहिए। दूसरा, इन्हें ना तो वेतन भर्ती वेतन वृद्धि दी जा रही, वेतन भत्ते दिए जा रहे हैं, ना कोई भत्ते दिए जा रहे हैं। इन बात को लेके pharmacist कर्मचारी पिछले कई वर्षों से संघर्ष कर रहे हैं। अगर ये समय रहते सरकार ने नहीं किया तो निश्चित मानिए कि शीघ्र ही हड़ताल करेंगे।